नमस्कार साथियों, कल मैंने एक वीडियो बनाया था, आप सबको लोगों को पता होगा भाई कि अभी लगभग 300 के करीब जो पाकिस्तानी थे उनको रोक लिया गया है। आज की और बड़ी अपडेट आई है, ये जानकारी आप लोगों के लिए, उन लोगों को बहुत ज़रूरी है देखना सुनना, पूरा वीडियो देखिएगा भाई। जो लोग पाकिस्तान से, इंडिया से, बंगाल, नेपाल, कहीं से भी ऑल ओवर कंट्री से आ रहे हैं, लेकिन एयरपोर्ट पे सबको रोका जा रहा है एकदम लाइन लगा के। जी हाँ साथियों, क्या रीजन रहा, जो लोग आए थे उनका क्या हुआ, पूरी डिटेल से हम बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें भाई। फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो कर लीजिए ताकि गल्फ कंट्री से रिलेटेड आपको सही इंक्वायरी मिलती रहे। तो मैं बता दूं, कल मैंने एक वीडियो डाला था, उसमें लगभग 300 के करीब पाकिस्तानी वर्करों को रोक लिया गया था क्योंकि उनके पास वैध डॉक्यूमेंट नहीं थे, जिसमें होटल बुकिंग, रिटर्न टिकट, कहाँ जा रहे हैं वो प्रमाणित पता उनके पास नहीं था, 2000 दराम उनके पास जेब में नहीं थी, इस वजह से उनको रोक लिया गया एयरपोर्ट पे। आज की जो न्यूज़ निकल के आई है अल खलीज टाइम में, उसमें साफ साफ बताया गया है कि इंडियन और पाकिस्तानी 200 लोगों को वापस भेज दिया गया है। ये यूएई में पहली बार देखने को मिल रहा है कि ऐसा यूएई सरकार ने कठोर कदम उठाए हैं कि भाई जो लोग विजिट में आ रहे हैं, 1 मंथ वीज़ा या 3 मंथ वीज़ा के पास डॉक्यूमेंट वैध होने चाहिए, नहीं होंगे तो आपको एयरपोर्ट से वापस जाना पड़ सकता है। जी हाँ साथियों, 200 के लोग वापस जा चुके हैं कल की डेट में। बाकी इंडियन काउंसलेट एयरपोर्ट पे है, दुबई काउंसलेट के जो अधिकारी हैं, महावाणिज्य के जो अधिकारी हैं दूतावास के, वो भी वहीं पे हैं, क्योंकि इंडियन आदमी तो कम है, 100 के करीब हैं, पाकिस्तानी 550 से प्लस पाकिस्तानी वहाँ पे फंस चुके हैं, 100 के करीब इंडियन लोग वहाँ पे फंस चुके हैं। तो उनको रहना खाना कौन करेगा, इनकी जिम्मेदारी इंडियन एम्बेसी, पाकिस्तान एम्बेसी की होती है। तो वो लोग उनको खाना प्रोवाइड कर रहे हैं जब तक वो एयरपोर्ट पे फंसे रहेंगे, क्योंकि एयरपोर्ट पे खाना कौन देगा, भूख आदमी नहीं मर सकता ना। तो कॉन्टैक्ट तो उनको नियरेस्ट एम्बेसी में दिया जाता है कि भाई आपके बंदे इस, इस तरह से फंसे हैं, तो वो फिर उनकी जिम्मेदारी बन जाती है। तो उनकी तरफ से कुछ लोगों को लौटा दिया गया है। अब लौटाने का क्या मतलब होता है, रीज़न क्या था, उनके पास पासपोर्ट था, वीज़ा था, ठीक है, कोविड टेस्ट प्रमाण पत्र था, लेकिन उनके पास 2000 दराम दुबई जेब, दुबई दराम जेब में नहीं था, ठीक है। अब वो विजिट वीज़ा है तो होटल बुकिंग भी कंफर्म चाहिए, ये कि नहीं कि आप डमी बनवा लोगे और उनको दिखा देंगे, वो चेक करते हैं, उस नंबर पे कॉल करते हैं कि आपके पास होटल बुकिंग है क्या, ठीक है। और होटल बुकिंग ऐसे करोगे तो पैसा लगेगा आपका, इस बात का ध्यान रखें हमेशा। और रिटर्न टिकट आपके पास डमी वाली नहीं होनी चाहिए, ओरिजिनल टिकट होनी चाहिए, ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। अगर आप दोस्त के रिश्तेदार जा रहे हो तो उसका मोबाइल नंबर, उसका एड्रेस आपके पास होना चाहिए। अगर ये नहीं होगे तो भाई एयरपोर्ट पे आपको रोक लिया जाएगा। जी हाँ, इंडियन लोगों को भी वापस भेज दिया गया है, लगभग 50-60 लोगों को, और इंडिया पाकिस्तानी लोगों को भी भेज दिया गया। अब इनका धीरे धीरे फ्लाइट में नंबर आएगा, क्योंकि एक साथ तो ये तो है नहीं कि भाई जो लोग आए उनके लिए स्पेशल फ्लाइट भर के वापस उनको देश पहुंचा दे, ऐसा संभव नहीं है। उनको 3 नंबर टर्मिनल पे अलग से डाल दिया गया है, वहाँ बैठे रहो, रेस्ट करो, जब जब उनका नंबर आएगा तब तक वो फ्लाइट जाते रहेंगे। अब खाना उनको एम्बेसी की तरफ से मिलेगा, अगर वहाँ से नहीं मिलता है तो फिर जेब से खाओ, जेब में नहीं है तो भूखे रहो, एयरपोर्ट अथॉरिटी उनको कुछ नहीं देने वाला है। और अभी तो खास नियम बना दिया है, जैसे कोविड टेस्ट है ना, जैसे आप फ्लाइट से आ रहे हैं तो फ्लाइट वाले ही आपको नहीं रिसीव करेंगे एयरपोर्ट पे, वैसे ही इनको भी साफ हिदायत दे दी गई है कि बंदे के पास दो हज़ार दराम आप चेक करिए, उनकी रिटर्न टिकट चेक करिए, होटल बुकिंग चेक करिए, तभी उनको एयरपोर्ट पे एंट्री दीजिए फ्लाइट में, वरना वहीं से वापस। तो ये सख्त नियम बना दिए गए हैं भाई। 57 से ज़्यादातर लोग तो इंडिया में ही फंस चुके थे। जी हाँ साथी, वहीं पे उनके डॉक्यूमेंट चेक हुए तो 57 पैसेंजर ऐसे निकले कोचिकोड़े केरला उधर के, जिनके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं थे, उनको वहीं से वापस भेज दिया गया, उनकी फ़्लाइट कैंसिल हो गई। टिकट का पैसा रिफंड नहीं होता, ये दिमाग में रखें, क्योंकि फ्लाइट तो वो टिकट जो सीट है वो तो खाली जाएगी ना, ये थोड़ी है कि रोडवेज में टिकट दूसरे को दे दी उसको दूसरों को बिठा दिया, ऐसा नहीं होने वाला, वो टिकट का पैसा आपका गया, ठीक है। अब आपको दुबई आने के लिए कम से कम 2000 दराम, इंडियन वालों को पैंतालीस हज़ार रुपये आपके पास होंगे तब आपके 2000 दराम बनेंगे, क्योंकि इक्कीस साढ़े इक्कीस के भाव से वो करेंसी चेंज होती है, इसका ध्यान रखें। पाकिस्तान वालों के भाई आपके पास एक लाख रुपए अगर होगा तो आप एयरपोर्ट क्रॉस कर सकते हैं। ओरिजिनल आपके पास होटल बुकिंग होनी चाहिए, ओरिजिनल आपके पास टिकट, रिटर्न टिकट भी मांगते हैं। हालांकि अगर आप यहाँ आ जाते हो उसको कैंसिल करवा देते हो, हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार आपका माइनस हो जाता है, वो पैसा भी आपकी जेब से लगने वाला। कहने का मतलब गरीबों पे मार पड़ने वाली है सरकार। देखिए एक दुबई सरकार, मेरा मेरा जहाँ तक मानना है कि वर्ल्ड में एक दुबई ऐसी कंट्री है कि एशियन लोग यहाँ आ सकते हैं और कोई कंट्री गल्फ में भी सब बैन है। तो पाकिस्तानी इंडियन लोगों की मजबूरी है कि सिर्फ वो दुबई आ सकते हैं जॉब से रिलेटेड। और उनको ये भी पता है कि जो लोग ब्लू कॉलर आ रहे हैं, ये भी मेरा ब्लू ही है भाई, ब्लू कॉलर वाले लोग आ रहे हैं, वो गरीब तबके के लोग हैं, वो यहाँ घूमने नहीं आ रहे हैं, वो सिर्फ यहाँ पे जॉब से रिलेटेड आ रहे हैं। तो उन्होंने शर्त रख दी कि आप 2000 दुबई दराम लेके आइए, यहाँ खर्च कीजिए ताकि हमें आपसे इनकम हो, होटल बुकिंग में खर्च कीजिए हमें इनकम हो, वगैरह वगैरह, इस तरह की कंडीशन एक तरह से रख दी है ताकि दुबई सरकार का इनकम बढ़े और आप लोगों की इनकम घटे, एक तरह से ये समझ सकते हैं। बाकी ये एक तरह से अगर देखा जाए तो वैलिड ही है भाई, अगर आप विजिट में जा रहे हैं तो ये डॉक्यूमेंट तो ऑल कंट्री मांगते हैं। आप मलेशिया जाते हो तो शो मनी देखते हैं ना, हज़ार रिंगेट कम से कम होना चाहिए, यहाँ पे 2000 रिंगेट 2000 दराम आपके पास होना चाहिए, क्योंकि दुबई कॉस्टली पड़ता है, इस बात का ध्यान रखें। मलेशिया सस्ता है, दुबई कॉस्टली है। और भी आप यूरोप कंट्री में चले जाओ, वहाँ पर भी ऐसा पैसा ऐसा ही मांगते हैं, आपके पास होटल बुकिंग, टिकट रिटर्न या फिर शो मनी वगैरह मांगते हैं। तो दुबई ने भी लागू कर दिया, हालांकि लागू पहले से ही था लेकिन ये लोग ध्यान नहीं देते थे, अभी ये सख्त हो गए क्योंकि जिस तरह से ब्लू कॉलर के लोग आ रहे हैं ना, उनको पता लग गया है भाई लोग पब्लिक आनी है, उनकी मजबूरी है, तो ये सिस्टम उन्होंने लागू कर दिया। तो इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखें, इंडियन एंड पाकिस्तानी या ऑल ओवर कंट्री, और भी इन लोग फंसे हैं वहाँ पे, ये नहीं कि इंडियन पाकिस्तान फंसे हैं, एशियन कंट्री के और भी लोग फंसे हैं, और जैसे अफ्रीका और भी बहुत सारे लोग फिलीपींस वगैरह आते रहते हैं, वो भी फंस चुके हैं क्योंकि उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि इस तरह से कंडीशन होगी, ये पैसा वगैरह लेके जाना पड़ेगा। हालांकि जो पैसे वाले हैं भाई वो तो एयरपोर्ट से ही घर वालों से पैसे अकाउंट में डलवा लिए और उनकी करेंसी चेंज करके शो कर दी, टिकट बनवा लिया, होटल बुकिंग करवा ली, वो तो इधर निकल गए, हमारी तरफ दुबई पहुंच गए। और जो बेचारे गरीब थे, जो एक टाइम में एक दिन में पचास हज़ार की व्यवस्था नहीं कर सकते, पचास हज़ार चाहिए ना दो हज़ार दराम के लिए उनको टिकट बनानी, फिर आपको रिटर्न टिकट नहीं है तो वो बनवानी, आपको होटल बुकिंग बनवानी, तो फिर इतना साठ साठ हज़ार के करीब आपके पास सत्तर हज़ार के करीब पैसा नहीं है तो वो लोग तो वापस जाएंगे और जिनके पास पैसा है वो इधर आ जाएंगे। तभी 300-400 लोग थे, उनमें से 200 लोग अभी वापस चले गए, तो मतलब आधे लोग इधर आ गए ना दुबई की तरफ, जिन्होंने ये प्रक्रिया अपना ली। तो बस ये जानकारी देनी थी। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अच्छे वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।